नमस्कार साथियों, आज हम लोग जानेंगे कि अगर आप blo app से Form 7 का चेकलिस्ट निष्पादन करते हैं तो निष्पादन नहीं होता है, उसमें एक एरर आपको आ जाता है जिसमें लिखा हुआ रहता है post office V one can not be null और empty. तो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि यह एरर क्या है तथा इस एरर को कैसे ठीक किया जाता है। तो उदाहरण के लिए हम आप लोगों को एक चेकलिस्ट का निष्पादन करके दिखाते हैं। इसके लिए blo app पर जा कर के चेकलिस्ट वाले सेक्शन को ओपन करेंगे और उसमें से चेकलिस्ट को सिलेक्ट करके उसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको पर्सनल डिटेल दिखाई देता है। पर्सनल डिटेल के नीचे उस व्यक्ति का नाम दिखाई देगा जो नाम काटने के लिए कह रहा है। उसके नीचे में आपको कारण दिखाई देगा कि किस कारण से नाम काटने के लिए कहा जा रहा है। जैसे इसमें लिखा हुआ है ऑलरेडी इनरोल्ड, यानी इनका नाम पहले से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसके नाम को काटने के लिए आवेदन किया जा रहा है। उसके नीचे में है डिटेल ऑफ द पर्सन, इसमें आपको उस व्यक्ति का नाम दिखाई देगा जिसका नाम कटने वाला है। तो इसे आप लोग गौर से देख लेंगे। अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो कृपया एक लाइक कर दें। तो चलिए अब नीचे में चलते हैं। तो नीचे में आपको एक इन्फॉर्मेशन का सेक्शन मिलेगा। इसमें आपको फील्ड विजिट करने के क्रम में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन प्राप्त हुआ है उस पर टिक लगा देना है। जैसे मैं ऑलरेडी इनरोल पे क्लिक कर रहा हूँ। नीचे है कि सारा डिटेल सही है या नहीं, अगर सही हो तो यस पे क्लिक करेंगे। उसके नीचे में रिमार्क है, तो रिमार्क में आपका जो भी मंतव्य हो उसको लिख देंगे। लिखने के बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं। तो आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का एरर दिखाई दे देता है, जिसमें लिखा हुआ है post office V one can not be null और empty. तो इसका मतलब क्या होता है? इस एरर का मतलब है कि इस चेकलिस्ट में एड्रेस वाले कॉलम में कुछ खाली रह गया है, उसे भरने के लिए कहा जा रहा है। आप इसमें देख सकते हैं कि एड्रेस वाले में सारे कॉलम खाली हैं, तो इसको हमें फिल करना है। तो इसको फिल करने के लिए डिटेल ऑफ द पर्सन वाले सेक्शन के नीचे में जब जाएंगे तो आपको सेम और नॉट सेम का दो विकल्प दिखाई देते हैं। उसमें आपको नॉट सेम वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पुनः आपको ऊपर डिटेल ऑफ द पर्सन के पास जाना है। वहाँ बगल में आपको एक पेंसिल का आइकॉन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको एड्रेस ओपन हो जाएगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एड्रेस में सिर्फ हाउस नंबर लिखा हुआ है, बाकी सारा कॉलम खाली है। तो आप लोग इसको भर लेंगे। जैसे मैं street area, village, post office, pin code, तहसील, इन सारे डिटेल को आपको भर लेना है। सारे डिटेल को भरने के बाद नीचे आपको एक अपडेट का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है और अपडेट कर लेना है। तो चलिए मैं अपना सारा एड्रेस को फिल कर लेता हूँ।
फिल करने के बाद अपडेट पे मैंने क्लिक कर दिया। अब आप देख सकते हैं कि जो एड्रेस में पहले से खाली था वो सभी में भरा हुआ आ गया है। अब हमें इसका निष्पादन करना है। तो निष्पादन करने के लिए इन्फॉर्मेशन वाले सेक्शन में जाकर ऑलरेडी इनरोल पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यस पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद रिमार्क में फॉर्म कैन बी एक्सेप्टेड को लिख देते हैं क्योंकि हमें इस चेकलिस्ट को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि वेरीफाई सक्सेसफुली हो गया है, यानी मेरा यह चेकलिस्ट निष्पादन अब हो गया है। तो आप लोग भी इसी तरीके से चेकलिस्ट का निष्पादन कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग Form 7 में आ रहे एरर को आप लोग ठीक कर सकते हैं। अगर blo app से संबंधित कोई भी आप लोगों को कोई समस्या आ रही हो तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।